हमारा इक्यावनवा क्वेश्चन है, दो कथन दिए हुए हैं। संविधान में संशोधन राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही आरंभ किया जा सकता है। दूसरा कथन दिया है, सभी संविधान संशोधन विधेयकों को प्रत्येक सदन में साधारण बहुमत से पारित किया जाना आवश्यक है। अगर हम पहला कथन देखें वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि संविधान संशोधन राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से आरंभ नहीं किया जाता। वहीं दूसरा कथन भी गलत है, सभी संविधान संशोधन सभी संविधान संशोधन साधारण बहुमत से पारित नहीं किए जा सकते। कुछ कुछ संशोधन ऐसे हैं जिनको विशेष बहुमत के साथ पारित किया जाता है। तो राइट आंसर हमारा डी हो जाता है। राइट आंसर हमारा डी हो जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सुर्खियों में रहा जेनो ट्रांसप्लांटेशन किसको कहा जाता है? तो जो जेनो ट्रांसप्लांटेशन होता है, विभिन्न प्रजातियों के बीच अंगों के प्रत्यारोपण को, विभिन्न प्रजातियों के अंग, बीच अंगों के प्रत्यारोपण को जेन ट्रांसप्लांटेशन कहा जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 52, संविधान की प्रस्तावना के संदर्भ में कथन दिए हुए हैं, जिसमें पहला कथन है, प्रस्तावना में कहा गया है कि संविधान भारत की संविधान सभा से अपना प्राधिकार प्राप्त करता है। दूसरा, भारतीय संविधान प्रस्तावना से आरंभ होने वाला विश्व का पहला संविधान था। तीसरा, प्रस्तावना संविधान का भाग है और संविधान की व्याख्या में स्पष्टता प्रदान करता है। तीन कथन है, इनमें से कौन सा कथन सही है? पहला कथन गलत है, क्योंकि प्रस्तावना में नहीं कहा गया नहीं कहा गया कि संविधान भारत की संविधान सभा से अपना अधिकार प्राप्त करता है। इसमें कहा है संविधान भारत के लोगों से अपना प्राधिकार प्राप्त करता है, न कि संविधान सभा से। यहाँ शब्दों शब्दों से खेला है, संविधान सभा से प्राधिकार प्राप्त नहीं करता बल्कि भारत के लोगों से प्राप्त करता है। भारतीय संविधान प्रस्तावना से प्रारंभ होने वाला पहला संविधान नहीं है, बल्कि इससे पहले अमेरिका का संविधान ऐसा प्रथम संविधान था जो प्रस्तावना से प्रारंभ होता था।
हमारा नेक्स्ट है, प्रस्तावना संविधान का भाग है, संविधान की व्याख्या में स्पष्टता प्रदान करता है। राइट आंसर हमारा सी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है पचपनवा फिफ्टी फाइव, भारत में मार्शल लॉ के संदर्भ में कुछ कथन दिए हुए हैं, उनमें से बताना है कौन सा कथन सही है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौंतीस में मार्शल लॉ को परिभाषित किया गया। दूसरा ऑप्शन है मार्शल लॉ राष्ट्रीय आपातकाल दोनों को देश के किसी भी हिस्से में लागू किया जा सकता है। अगर हम पहला कथन देखें, भारत के संविधान में मार्शल लॉ को परिभाषित नहीं किया गया, अनुच्छेद चौंतीस में इसका जिक्र है लेकिन इसको परिभाषित नहीं किया गया। दूसरा कथन हमारा सही है, मार्शल लॉ और राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल को देश के किसी भी हिस्से में लागू किया जा सकता है। तो राइट आंसर हमारा बी हो जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरपनवा यानी फिफ्टी थ्री, यदि भारत का राष्ट्रपति संविधान के अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत प्रदान की गई शक्तियों का प्रयोग करता है तो इसमें से कौन सा कथन आएगा? अगर हम देखें अनुच्छेद तीन सौ उनसठ की बात है तो राष्ट्रपति को कुछ मूल अधिकारों के परिवर्तन को निलंबित करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ में राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों को परिवर्तित कराने के लिए किसी भी न्यायालय में आवेदन करने के अधिकार को निलंबित करने की शक्ति अनुच्छेद तीन सौ उनसठ राष्ट्रपति को प्रदान कर देता है। इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ यह है कि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत मूल अधिकारों को निलंबित नहीं किया जा सकता, बल्कि केवल उनके परिवर्तन को निलंबित किया जाता है। और जो अनुच्छेद तीन सौ उनसठ का जो विस्तार है संपूर्ण देश या देश के किसी भाग में लागू हो सकता है। हमारा नेक्स्ट है छप्पनवा क्वेश्चन हमारा, भारत में पदोन्नति में आरक्षण लागू करने के दौरान अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के संबंध में लोगों के प्रतिनिधित्व के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। लोक नियोजन में लोगों के किसी वर्ग के प्रतिनिधित्व की अपर्याप्तता को दर्शाने वाले मात्रात्मक आंकड़े एकत्रित करने वाले एकत्रित करने के लिए राज्य बाध्य है। ये हमारा पहला ऑप्शन। दूसरा, पद उन्नति संबंधी पदों में आरक्षित श्रेणियों के प्रतिनिधित्व की अपर्याप्तता के आकलन का उत्तरदायित्व केंद्र सरकार का है। अगर हम दोनों कथनों को ध्यान से देखें तो हमारा प्रथम कथन सही होता है, क्योंकि एम नागराजवाद आया था 2006 में, इसी प्रकार एक जर्नल सिंहवाद आया था 2018 में। न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया था कि राज्य मात्रात्मक आंकड़ों को एकत्रित करने के लिए बाध्य है कि किसी भी वर्ग का जो किसी भी नियुक्ति में प्रतिनिधित्व पर्याप्त नहीं है। लेकिन अगर दूसरा कथन देखें, वो दूसरा कथन गलत है। क्यों? क्योंकि पदोन्नति संबंधी पदों में आरक्षित वर्गों के प्रतिनिधित्व की पर्याप्तता के आकलन का उत्तरदायी राज्यों पर होना चाहिए, न कि केंद्र सरकार पर होना चाहिए। हमारा सत्तावनवा क्वेश्चन है, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ ने निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान भारत में पहली बार प्रस्तुत किए? पहला ऑप्शन है भारतीय प्रशासन में अध्यादेश जारी करने की शक्ति। आपको पता है कि जो भारत में अध्यादेश अधिनियम अठारह सौ इकसठ के तहत ही लाया गया था, मतलब एक कथन सही है। दूसरा है वायसराय की परिषद में गैर सरकारी सदस्यों के रूप में भारतीयों का नाम निर्देशन। आपको पता है कि लॉर्ड कैनिंग के टाइम में ही तीन भारतीयों को, जिनमें बनारस का राजा था, पटियाला का महाराजा था और सर दिनकर राव था, इनको, इन तीनों भारतीयों को गैर सरकारी सदस्यों के रूप में नाम निर्दिष्ट किया गया। भारत के राज्य सचिव का नया पद, ये गलत है क्योंकि भारत के राज्य सचिव का पद अधिनियम अठारह सौ इकसठ के तहत नहीं बनाया गया, बल्कि राज्य सचिव के पद को अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम के तहत बनाया गया, सृजित किया गया। तो इसमें से सिर्फ एक और दो कथन सही हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठावन, एक क्वेश्चन बच गया। अब अगर हम देखें साठवां क्वेश्चन, संपत्ति के अधिकार के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? यह एक विधिक अधिकार है, यह एक विधिक अधिकार है। दूसरा, यह एक विधिक अधिकार है, इसे संसद की एक साधारण विधि द्वारा सीमित किया जा सकता है।
तीसरा, उल्लंघन के मामले में पीड़ित व्यक्ति को परिवर्तित कराने के लिए सीधे उच्चतम न्यायालय जा सकता है। अगर हम इसमें देखें तो संपत्ति का अधिकार एक विधिक अधिकार है, यह बिल्कुल सही कथन है। दूसरा, इसे संसद की साधारण विधि द्वारा सीमित किया जा सकता है, यह भी बिल्कुल सही है। उल्लंघन के मामले में पीड़ित व्यक्ति सीधे उच्चतम न्यायालय जा सकता है, ये गलत है, क्योंकि इसके लिए पहले उच्च न्यायालय जाना जरूरी है। तो राइट आंसर हमारा एक और दो बनता है। नेक्स्ट हमारा फिफ्टीन एट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक के तहत भारतीय संघ की अभिव्यक्ति में निम्नलिखित में से कौन से शामिल हैं? राज्य, संघ राज्य क्षेत्र, ऐसे राज्य क्षेत्र जो भविष्य में भारत द्वारा अर्जित किए जाएं। तो राइट आंसर है जो भारत के भारतीय संविधान के अनुच्छेद के तहत राज्य शामिल है, भारत का राज्य क्षेत्र। इसमें भारतीय संघ में केवल राज्य शामिल हैं, जबकि भारत के राज्य क्षेत्र में न केवल राज्य बल्कि संघ क्षेत्र तथा ऐसे राज्य क्षेत्र भी शामिल हैं जिन्हें भारत सरकार द्वारा भविष्य में अर्जित किया जा सकता है। अगर हम दोबारा पढ़ें, दो तरह के शब्द हैं, एक भारतीय संघ है और एक भारत का राज्य क्षेत्र। जो भारतीय संघ है इसमें से केवल राज्य शामिल हैं। एक ये शब्द लिखा हुआ है भारतीय संघ, एक होता है भारत राज्य क्षेत्र, एक होता है भारत संघ, एक होता है भारत भारत का राज्य क्षेत्र। अगर भारत का राज्य क्षेत्र आ जाता है तो भारत के राज्य क्षेत्र में तीनों शामिल होते हैं, राज्य, संघ राज्य क्षेत्र और ऐसे राज्य क्षेत्र जो भविष्य में भारत द्वारा अर्जित किए जाएं। वहीं अगर भारतीय संघ की बात आ जाती है तो इसमें केवल राज्य शामिल होते हैं। बिल्कुल ट्रिकी क्वेश्चन है, आप ऐसे क्वेश्चनों से समझ कर संभल कर ही चलें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से सिद्धांत संविधान सभा द्वारा पारित उद्देश्य में शामिल किए गए? निम्नलिखित में से कौन से सिद्धांत संविधान सभा द्वारा पारित उद्देश्य में शामिल थे? ए ऑप्शन, स्वतंत्र भारत और इसके संविधान की शक्तियों एवं प्राधिकारों का स्रोत लोग होंगे। दूसरा, अल्पसंख्यकों और अन्य पिछड़े वर्गों को पर्याप्त सुरक्षा प्रदान की जाएगी। तीसरा, भारतीय विश्व शांति को बढ़ावा देने के लिए पूर्ण स्वेच्छापूर्वक योगदान करेगा। तो आपको बता दें, संविधान सभा के जो उद्देश्य प्रस्ताव थे उसमें तीनों शामिल थे। हमारा फिफ्ट हमारा फिफ्टी नाइनवा क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से कौन भारत में भारत की संसदीय प्रणाली को परिभाषित करने वाली विशेषता है? कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका के मध्य शक्तियों का सुस्पष्ट पृथक्करण। भारत की संसदीय प्रणाली में शक्तियों का स्पष्ट पृथक्करण नहीं होता। पहला अगर देखें, यहाँ बिल्कुल स्पष्ट पृथक्करण नहीं है। पहला हमारा कथन गलत है। कार्यपालिका का विधायिका के प्रति उत्तरदायी, ये सही है क्योंकि जो कार्यपालिका है वो विधायिका प्रति उत्तरदायी होती है। केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन, ये भी सही है। पहला कथन हमारा गलत है। क्यों गलत है? लेकिन केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन, ये राज्य शासन संसदीय प्रणाली राज्य के शासन को परिभाषित करती है और शक्तियों के विभाजन का सरकार की संसदीय प्रणाली से कोई संबंध नहीं है। बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन है। जो संसदीय प्रणाली होती है उसमें केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों के विभाजन का कोई स्पष्ट संबंध नहीं होता। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी टू, हाल ही में जो सुर्खियों में एक शब्द रहा है बुंगलोटी, बुंगलोटी किससे संबंधित है? ये देशज पक्षी की एक विलुप्त प्रजाति है। तीसरा, ओंगे जनजाति का एक जनजातीय त्योहार है। तीसरा, रंजक बनाने के लिए प्रयुक्त एक पादप प्रजाति है। आपको बता दें जो बुंगलोटी है वो रंजक बनाने के लिए, जो बुंगलोटी है वो रंजक बनाने के लिए प्रयुक्त एक प्रजाति है, पादप की प्रजाति है। दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।